Hello friends, welcome back to ENGINEERING KNOWLEDGE. Friends, आज हम देखेंगे presentation of isentropic and isotherm line in P-V Diagram. ठीक है, तो P-V Diagram में Isentropic और Isotherm line को कैसे हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं तो वो आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स देखिए, हमें पता है कि ds is equals to Cp dV by V plus CV dP by P। ठीक है, तो अगर आपको इस इक्वेशन के बारे में कुछ नहीं पता है तो आप आई बटन में क्लिक कर लीजिए, वहां पे आपको मिल जाएगा। इसके बारे में मैंने वीडियो बना के रखा हुआ है तो वो आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, Isentropic लाइन को शो करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि जो Isentropic लाइन होगा उसके थ्रू क्या होगा, जो एंट्रोपी है वो कांस्टेंट रहेगा। तो यहाँ पे हम, हम लोग मान के चल रहे हैं कि एंट्रोपी है इस इक्वेशन में कांस्टेंट, दैट इज एस होगा कांस्टेंट। ठीक है, इस इक्वेशन में एस है कांस्टेंट। इसका मतलब क्या है, ds क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव ऑफ एंट्रोपी क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ पे मैं ds की जगह पे जीरो पुट कर रहा हूँ। ठीक है, ds की जगह पे जीरो पुट कर रहा हूं तो क्या आएगा, Cp dV by V plus CV dP by P, ये आ गया। यहाँ पे ds की जगह पे जीरो पुट कर दिया। ठीक है, और यहाँ पे क्या आएगा, देखिए Cp dV by V minus of CV dP by P। Simply इसको इधर ले आया और इसको माइनस, जो माइनस होता तो वो उस माइनस को इधर भेज दिया। ठीक है, यहां से क्या आ जाएगा, देखिए dP divided by dV, जहां पे क्या है, एंट्रोपी है कांस्टेंट, ये इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, minus Cp by CV into P by V। ठीक है, ये तो समझ आ गया कैसे, इसको D, dV को यहाँ पे ले आया, P को ऊपर ले चला गया और CV को नीचे ले आया, माइनस इधर ले आया, तो ये इक्वेशन आएगा। ठीक है, अभी हम लोग क्या लिख सकते हैं कि dP dV entropy constant is equals to क्या हो जाएगा, देखिए minus of Cp by CV क्या है, gamma into P by V। ये आ गया हमारा पहला इक्वेशन। ठीक है, इस इक्वेशन को हम लोग बाद में काम पे लेंगे, अभी इसको रहने देते हैं। ठीक है, ये आ गया हमारा इक्वेशन नंबर वन। तो इस इक्वेशन से हमें क्या समझ आ रहा है कि जो P-V Diagram में एंट्रोपी जब कांस्टेंट रहेगा तब जो स्लोप आता है वो क्या आएगा, नेगेटिव स्लोप। देखिए ये जो वैल्यू आएगा ये क्या आएगा, नेगेटिव, क्योंकि माइनस है। ठीक है, तो ये गया हमारा पहला इक्वेशन। अब देखते हैं दूसरे इक्वेशन में क्या होता है। अब देखिए हमें पता है कि ds is equals to CV dt by T plus R dV by V। ठीक है, और एक इक्वेशन हमें पता है कि ds is equals to Cp dt by T minus R D P by P ठीक है? ये दो इक्वेशन हमें पता है। अगर आपको इन दोनों इक्वेशन के बारे में नहीं पता है तो आप आई बटन पे क्लिक कर लीजिए। वहाँ पे मैंने पहली जो कंप्रेसिबल फ्लो का जो प्लेलिस्ट है, उसका पहला जो वीडियो है, उसमें मैं प्रूफ करके दिखाया हूँ कि ये सारे इक्वेशंस कैसे आते हैं, जो कि है चेंज ऑफ़ एंट्रोपी मतलब चेंज ऑफ़ एंट्रोपी कैसे आता है, वो मैंने प्रूफ करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है? तो ये दो इक्वेशन हमें पता है, ठीक है? तभी देखिए, दोनों ही चेंज ऑफ़ एंट्रोपी है, देखिए तो इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। तो मतलब क्या लिख सकते हैं कि therefore C V D T by T plus R D V by V is equals to C P D T by T minus R D P by P. दोनों की चेंज ऑफ़ एंट्रोपी इक्वल होगा ना, ठीक है? तो यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ से देखिए अभी हम लोग क्या करेंगे, जो आइसोथर्म लाइन है उसको ड्रॉ करेंगे, ठीक है? आइसोथर्म लाइन को ड्रॉ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि टेम्परेचर को कांस्टेंट करना पड़ेगा, क्योंकि आइसोथर्म लाइन में क्या होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा। टेम्परेचर को मैंने कर दिया कांस्टेंट, ठीक है, कांस्टेंट। अभी इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा, D T equals to zero आ जाएगा, ठीक है ना। अभी देखिए क्या आ जाएगा यहाँ से, यहाँ पे अगर मैं D T equals to zero put कर दूँ तो क्या आ जाएगा, देखिए कि ये तो जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, मतलब क्या आ जाएगा कि R D V by V is equals to minus of R D P by P, ये आ जाएगा हमारे पास। इसका मतलब क्या है, आर आर कैंसिल हो गया, तो मैं D P by D V कर रहा हूं, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, D P by D V, जहां पे है हमारा temperature constant, is equals to minus of P by V, यह आ गया हमारा सेकेंड इक्वेशन, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस इक्वेशन से हमें क्या पता चल रहा है कि जो P-V Diagram है, P-V Diagram में जो आइसोथर्म लाइन होगा उसमें जो स्लोप आएगा आइसोथर्म का वो होगा नेगेटिव। तो दोनों ही केस में हमारा जो स्लोप आ रहा है नेगेटिव आ रहा है। लेकिन इन दो इक्वेशन से हमें एक बात समझ आ रही है। देखिए मैं पहला इक्वेशन यहाँ पे लिख रहा हूं, पहला इक्वेशन जो था हमारा क्या था, वो था D P by D V, जो कि था entropy constant is equals to minus gamma into P by V. ये था हमारा पहला इक्वेशन, ठीक है, ये था पहला इक्वेशन, ये है सेकंड इक्वेशन। अभी इन दो इक्वेशन में हम लोग अगर कंपेयर करें तो क्या दिखने को मिल रहा है, देखिए जो Isentropic वाला स्लोप है वो ज्यादा नेगेटिव है आइसोथर्म वाला स्लोप से, ठीक है। क्यों, देखिए यहाँ पे माइनस पी वाई वी है, यहाँ पे भी माइनस पी वाई वी है, लेकिन गामा मल्टीप्लाई है यहाँ पे, तो गामा का वैल्यू अगर मल्टीप्लाई कर दे तो ये वैल्यू ज्यादा हो जाएगा और ये मोर नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो इक्वेशन वन होगा, इक्वेशन वन का जो स्लोप है वो हो जाएगा more negative than equation two, ठीक है। अभी देखते हैं हम लोग कैसे ड्रॉ करेंगे P-V Diagram में ये जो Isentropic और Isotherm lines है उनको, ठीक है।
अभी देखिए P-V Diagram में हम लोग जो Isentropic और Isotherm lines है उनको ड्रॉ करेंगे। तो देखिए ये दो इक्वेशन हमारे पास है, तो हमें पता है क्या दोनों ही जो स्लोप्स है वो क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। तो कुछ इस तरह होगा, मान लेते हैं जो Isentropic लाइन होगा वो कुछ इस तरह होगा, ठीक है। तो देखिए Isentropic जो स्लोप है वो क्या है, मोर नेगेटिव, मतलब ये जो Isentropic स्लोप लाइन होगा वो क्या हो जाएगा, नीचे होगा, और जो Isotherm लाइन होगा वो क्या होगा, थोड़ा ऊपर होगा। कैसे, इस तरह होगा हमारा कुछ Isotherm लाइन, ठीक है। देखिए जो Isotherm लाइन है यहाँ पे है टी है कांस्टेंट, ये है Isotherm लाइन, और इस लाइन पे क्या है हमारा जो Isentropic लाइन है वो वहां पे है एंट्रोपी कांस्टेंट। तो ये जो Isentropic लाइन होगा वो थोड़ा नीचे होगा Isotherm लाइन से, ठीक है। तो ऐसे ही हम लोग P-V Diagram में Isentropic और Isotherm लाइन को ड्रॉ करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये तो थी presentation of Isentropic and Isotherm line in P-V Diagram, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स। अगर आपको मेरे वीडियोस हेल्पफुल लगते हैं और आपको पसंद आ रहे हैं मेरे वीडियोस तो लाइक कीजिए मेरे वीडियोस को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब भी कीजिए ENGINEERING KNOWLEDGE को, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस आप सभी के लिए लाता रहूंगा। Thanks friends, जय हिंद।